Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा Oppo mobile में private safe पर से password Kaise hataye. तो इस video में मैं आपको यही बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए आप अपने Oppo mobile का सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। जैसे मैं सेटिंग्स ओपन कर लिया और उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए और नीचे की ओर करिए और उसके बाद आप यहाँ प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए और उसके बाद आप यहाँ private safe के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपका private safe का जो भी password रहेगा वो आपको यहाँ पर डालने का ऑप्शन आएगा। तो मैं अपना private safe का password इसमें डाल देता हूँ। password डालने के बाद आपका private safe इस तरह से ओपन हो जाएगा और उसके बाद आपको ऊपर साइड राइट साइड कोने तरफ टू डॉट मिलेगा, तो आप इस टू डॉट पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ पर चेंज प्राइवेसी सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ चेंज प्राइवेसी सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आप अपना private safe का password डाल दीजिए। तो मैं अपना private safe का password इसमें मैं डाल देता हूँ। password डालने के बाद इस तरह से आ जाएगा। तो उसके बाद आप यहाँ टर्न ऑफ password के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आप यहाँ रिमूव डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद फिर से आप अपना private safe का password डाल दीजिए। तो मैं फिर से अपना private safe का password डाल देता हूँ और उसके बाद इस तरह से आ जाएगा। तो जो जो भी आपका private safe में डेटा है, जो जो भी फाइल है, उसको पहले आप डिलीट कर दीजिए, तभी private safe पर से password हटेगा। जैसे यहाँ पर देख लेते हैं, फ़ोटोज में है इतना फाइल, तो इसको हमें private safe से हटाना होगा। तो हटाने के लिए मैं इस पर थोड़ा देर दबा कर रखा, सेलेक्ट हो गया और इस पर भी क्लिक किया, ये भी सिलेक्ट हो गया, इस पर क्लिक किया, इस भी सिलेक्ट हो गया। अगर जो आपको private safe से डिलीट करना है तो आप यहाँ डिलीट पर क्लिक करके कर सकते हैं, या अगर जो private safe से हटा के किसी फोल्डर में डालना है तो उसके लिए यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ मिल जाएगा सेट एज पब्लिक का ऑप्शन। तो या तो आप डिलीट करिए या तो आप इससे किसी फोल्डर में आप पब्लिक कर लीजिए, तभी डेटा रिमूव होगा और तभी password हटेगा। तो मैं सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद मैं यहाँ पर सेट एज पब्लिक के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर सारा फोल्डर आ गया। अब आपको किसी भी फोल्डर में डाल देना है ताकि private safe से डेटा जो है वो हट जाए। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ पर कैमरा फोल्डर में डाल देता हूँ। मैं कैमरा पे क्लिक किया तो कैमरा फोल्डर में सारा चला गया। अब private safe में यहाँ पर फोटोज वाला में नहीं है। और देख लेते हैं इसमें कुछ नहीं है। तो सारे में आपको देख लेना है, कोई भी डाटा आपके private safe में नहीं रहना चाहिए। जैसे मैं किसी में भी कुछ भी डाटा नहीं है तो आपको private safe से डाटा खाली कर देना है। जैसे खाली हो गया सारा। और उसके बाद आपको ऊपर साइड राइट से कोने तरफ इस टू डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करना है और उसके बाद चेंज प्राइवेसी सेटिंग्स पर क्लिक करना है और उसके बाद आपका private safe का password मांगेगा तो डाल देना है और उसके बाद आपको यहाँ टर्न ऑफ password पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ टर्न ऑफ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही इतना कर देंगे उसके बाद आपका फिर password मांगेगा, फिर आप password डाल दीजिए और जैसे इतना कर देंगे उसके बाद आपका private safe पर से password हट जाएगा। जैसे अब private safe पर से password हट गया, अब मैं private safe पर क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर password सेट करने बोल रहा है, क्योंकि private safe का password हटा चुका हूँ। तो इसी तरीके से आप Oppo mobile में private safe पर से password हटा सकते हैं।